मुंबई के दैसर इलाके में दो बदमाशों ने इस्टेट बैंक आफ इंडिया ची शाखा में आज शाम फाइरिंग कर धाई लाक रुपे लूट कर फरार हो गई इस फाइरिंग में एक करमचारी शंदेश गूमरे की मौत हो गई है जबकि एक करमचारी घायल बताया रहा है यह पूरी वारदात बैंक में लगे सीसी टीवी में कैद हो गई है आपको बता दें कि हर रोज की तरह इस बैंक में कामकाश सब कुछ ठीक तरह से चल रहा था मग कर तभी चेहरे पर रुमाल बांधे दो चोर बैंक के अंदर शाम साड़े तीन बज़े के आसपास दाखिल होते हैं और पिस्टॉल से फाइरिंग कर धाईल लाख रुपे कैश लूट लेते हैं इस फाइरिंग में संदेश गोमरे नाम के एक करमचारी की मौत हो जाती है ज अलहार पर छांगवीन की जा रही है में जो इंप्लाइट है उनकी दुर्बाग्यवाश बेत हो गई है फिलिस यहां पर पुरन पहुंची है हम लोग ने सिस्टू फूटेज देखा है और और अरुपिंग को डिक्शन के लिए हैं को दूनने के लिए हम लोग ने आज टिंग अड़ी लगाई है और हम लोग जल्दी उनको दून के लिए हैं किस तरीके से आये थे कुछ उसके बारे में कुछ फिलाल चलके आये ऐसा दिख रहा है और कोई वेहिकल का यूज किया है वह भी हम लोग दून के निकाले तकरीवन दूपेर में साड़ी दिन का सभी था पंदर आठा का टाइम था और हम ल सब्सक्राइब देख रहे हूं कि दो लोग भाग रहे हैं से तो हमें नौर्मल ऐसे लगा जनरली बचे लोग कुछ भागते रहते हैं और दो से तीन मिनिट के बाद देख रहा हूं तो हमारे पास के सब्सक्राइब सब्सक्राइब लिए दिन क्लोजिंग टैम रहता बैंकर और जनरली कोई रहते नहीं है वही टैम पर यह हुआ है इसको गुली लेगी उसका नाम आपको शुन्दे में आरहा है संसेत करके कादमी था अंदर संसेत उसको गुली लगी हुए और उसको सता भी ओस्पिटर लेखे गया हुआ है अपका नाम क्या है प्रवीन मकवाना मैं यहां ही गुरुकुल टाओर में रहता हूँ